चुनावी तापमान जल लगातार बढ़ता जा रहा है और कई पॉलिटिकल पार्टी जो है वो लगातार अपने उम्मीदवार के हक में जो है वो रैलीज कर रही हैं। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के Jammu Kashmir के पूर्व अध्यक्ष Sat Sharma जी और भारतीय जनता पार्टी के senior leader, इन्हीं से हम बात करते हैं। सर, किस तरह देखते हैं लगातार अगर हम Jammu Kashmir की बात करें तो जो इंडिया अलायंस है उनमें, उन लोगों में भी, उन रैलीज में भी जो है बड़ी भीड़ देखने को मिल रही है। कैसे कैसे देखते हैं कि भाजपा जो है वो Jammu Kashmir में जितनी भी लोकसभा सीट है उसमें कितना जो है वो खरा उतर पाएगी?
ऐसा है कि यहाँ तक प्रश्न कठुआ, उधमपुर, डोडा का है और सांबा, जम्मू और रियासी का है। भारतीय जनता पार्टी इन दोनों सीटों में इतिहास बनाने जा रही है। पिछली बार भी लगभग चार लाख से ऊपर हमने ये वाली सीट जीती थी, कठुआ वाली, और लगभग तीन लाख वोटों से हमने जम्मू वाली सीट जीती थी। इस बार भी किसी भी मायने में ये वोट परसेंटेज जो है वो नाकम होगी, ये वोट परसेंटेज बढ़ेगी, क्योंकि जो कार्य इस पाँच वर्ष के अंतराल में नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में हुए हैं और राम मंदिर के निर्माण और रामलला की मूर्ति की प्रतिष्ठा, प्राण प्रतिष्ठा और उसके बाद जो कार्य लगातार से डेवलपमेंट के, चाहे वो कठुआ है चाहे वो जम्मू की हमारी सीट है, दोनों में हुए हैं। लोगों के मन में यही भाव है कि नरेंद्र भाई मोदी जी के आ, समर्पण में वोट जरूर पड़े। और जो चार सौ पार का आंकड़ा नरेंद्र भाई मोदी जी ने कहा है, कल का आ, जो संकल्प पत्र उन्होंने किया है, घोषणा की है, आप सोचिए कि बड़े पॉलिटिकल पार्टीज के लोग मैनिफेस्टो जारी करते हैं, बहुत से ऐसे कार्य होते हैं जो उनके माध्यम से पूरे नहीं होते, लेकिन जो देश के प्रधानमंत्री जी ने एक संकल्प लिया है वही मोदी जी की गारंटी है। और लोग आज जानते हैं कि जब मोदी जी ने कुछ कहा है, जो कहा है वो करेंगे। और कुछ ऐसे भी कार्य होंगे जो शायद संकल्प में नहीं दिए गए होंगे या इस वक्त उनकी घोषणा जो है वो नहीं होगी, लेकिन वो भी कार्य होंगे। आप जब देश के हित में बात, हम लोग बात करते हैं तो दो हज़ार चार से लेकर चौदह तक के अंतराल में हम लोग ग्यारहवीं पायदान पर थे और चौदह से लेकर चौबीस तक के अंतराल की जब हम लोग बात करते हैं तो आज हम लोग पाँचवें स्थान पर हैं। वो इंग्लैंड जिन्होंने एटी नाइन इयर्स, नब्बे वर्ष हमारे ऊपर राज किया, आज वो छठे स्थान पर हैं। लेकिन जिस तरीके से हमारा देश तरक्की कर रहा है, आगामी पाँच वर्ष में हम लोग जो हैं तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था जो है वो होंगे। ऐसे समय में इन दोनों सीटों के बारे में यहाँ तक प्रश्न है, यहाँ तक कोई इंडी, कोई दूसरा अलायंस आपको नहीं मिलेगा, सिर्फ मिलेगी भारतीय जनता पार्टी, नरेंद्र मोदी जी, कमल का फूल।
इंडिया अलायंस की अभी Jammu Kashmir में अगर हम बात करें तो राज बब्बर जी जो नेता यहाँ पहुँचे थे, काफ़ी भीड़ देखने को मिली। कठुआ की बात करें, उधमपुर में बात करें या सांबा में बात करें, दो रैली, और इसी के साथ साथ दिग्गज नेता नेशनल कॉन्फ्रेंस के डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला भी लाल सिंह की जो है उसके हक में वोट मांग रहे हैं, तो काफ़ी भीड़ देखने को मिल रही है। कि कहीं नहीं लगता कि जो भाजपा है वो कहीं ना कहीं लोगों को लुभाने में नाकामयाब रही?
ऐसा है कि राज बब्बर पुराने हीरो रहे हैं, फिल्म इंडस्ट्री से बहुत से लोग उनकी फिल्में देखते थे। अब वो एक पॉलिटिकल पार्टी में जो है वो वाबस्ता हैं, उन्होंने ज्वाइन की है। हीरो को देखने के लिए भी हज़ारों की संख्या में लोग जाते हैं, लेकिन जब मैंने कहा ना, आप वोट कन्वर्ट, कन्वर्शन में देखिएगा, 19 तारीख को कठुआ में आपके ध्यान में आ जाएगा कि किस पॉलिटिकल पार्टी को, क्योंकि शाम तक तो आपके पास रिजल्ट भी आ जाएंगे, आ, कौन सा रुझान कहाँ है। और वैसा ही 26 तारीख जम्मू में भी लोगों का जाना अपने आप में, खासतौर पर जो नरेंद्र भाई मोदी जी के की रैली हुई थी उधमपुर में, मैं उनको रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पर था और एयरपोर्ट से मैं जब वहाँ पर पहुँचा, अनइमेजिनेबल 6 किलोमीटर के सफ़र में लोग आ रहे थे, लोग जा रहे थे। आप सोचिए 6 किलोमीटर लंबी सड़क के ऊपर लोगों का आना जाना चला था, क्योंकि जो जा रहे थे मेरे साथ उनको लगता था कि हम लोग अंदर जाएंगे, लेकिन अंदर जगह ही नहीं थी खड़े होने की। मैं भी रैली के बिल्कुल बाहर खड़ा रहा। आप सोचिए कि लाखों की संख्या में लोग नरेंद्र भाई मोदी जी को सुनने के लिए आ रहे हैं। उनको पता है कि आ, किसी की भी किसी कोई भी कार्य जो है नरेंद्र भाई मोदी जी के माध्यम से जो है वो पीछे नहीं रहेगा, कार्य होंगे। आ, देश आगे बढ़ रहा है, आज हमारे देश का सम्मान बढ़ा है। आज ऑस्ट्रेलिया जैसे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी को तो दी बॉस कहते हैं। आ, अमेरिका के राष्ट्रपति को टैप करके बताना पड़ता है कि मोदी जी मैं भी यहाँ पर खड़ा हूँ। अपने आप में दर्शाता है कि नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में हमारा भारत का सम्मान, हमारे लोगों का सम्मान तो आपस में बढ़ा है, लेकिन भारत का सम्मान विश्व में सभी देशों में जो है वो बढ़ा है। आप सामने देखिएगा उसके बाद रिजल्ट में वो जो 400 पार का आंकड़ा ज़रूरत भी है, जो विषय मैंने आप लोगों के समक्ष रखे उन विषयों के लिए 400 पार की ज़रूरत भी है, वो आंकड़ा जो है भारतीय जनता पार्टी।
नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला जी का कहना है कि अब भी 370 हटने के बाद भी Jammu Kashmir में कुछ नहीं बदला और जो काम हुए हैं वो पिछली सरकारों की देन है।
पिछले कितने वर्षों से नेशनल कॉन्फ्रेंस सत्ता में नहीं है। यहाँ तक प्रश्न 2014 से पहले का है। 2014 से पहले के कार्य आप कैसे कह सकते हैं कि हुए हैं? टनलों का निर्माण हुआ है, उधर टनल्स, जितनी भी टनल्स बनी है, क्या वो टनल्स बन सकती थी अगर ये ऐसे नेता होते जो सिर्फ बातें करते हैं? मैंने कहा इनके पास बातें करने के सिवाय कुछ नहीं है। और आज आप देखिए कि भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध बातें करने के लिए इनके पास है, लेकिन जब देश के हित की बात आती थी, समाज के हित की बात आती थी, इन्होंने कभी क्या हित सोचा? परिवारवाद को बढ़ाने वाले लोग क्या परिवारवाद से हटकर कोई बात कर सकते हैं? ये लोग जैसे हम लोग कहते हैं ना कि सिक्स जी का वातावरण चल रहा है, ये लोग फाइव जी, कोई थ्री जी है, कोई टू जी है, टू जनरेशन पॉलिटिकल पार्टीज, ये थ्री जनरेशन है उमर अब्दुल्ला जी, कुछ फाइव सिक्स जनरेशन है। इन लोगों ने अपने परिवारों का हित सोचा है। वो इंसान जो 19 घंटे काम करता है और भी सोचते हैं कि वो मैं 24 घंटे कब काम करने में सफल हो पाऊँ, उनके साथ इनका कंपैरिजन मुझे नहीं लगता कोई पॉसिबल है। देश के हित में अगर इन्होंने कोई काम किया होता, समाज के हित में इन्होंने कोई काम किया होता, तो प्रदेश की दुर्दशा ऐसी ना होती। 370 हटने के बाद ही यहाँ पर वातावरण बना है और 370 हटने के बाद जो वातावरण बना है ये कंटिन्यू रहेगा।
शुक्रिया सर News18 से बात करने के लिए। हमारे साथ इस वक्त मौजूद थे Sat Sharma जी, जो भाजपा के सीनियर नेता हैं, जो आज सांबा में पहुंचे थे। सांबा में इन्होंने जो पार्टी की तरफ से जो संकल्प पत्र जारी किया है उसके बारे में, जहां पे जो सरकार की तरफ से उपलब्धियां हैं वो उनको गिनाया और किस तरह काम किए गए और आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी किस काम को लेकर और किस मोटो को लेकर चली है उस चीज़ों के बारे में बताया। साथ ही साथ इन्होंने कहा कि जो जिन परिवारों ने Jammu Kashmir में राज किया उन परिवारों ने सिर्फ अपने परिवार की सोची है, ना कि लोगों की। News18 Jammu Kashmir के लिए सांबा से मैं श्याम सुंदर।